नमस्कार, Mahabhagya देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. अक्सर हम दैनिक जीवन में, जीवनचर्या में अपनी समस्याओं के समाधान के लिए और अपने मन को शांत करने के लिए मंत्रों का जप करते हैं। लेकिन मंत्र होते क्या हैं, किस तरीके से कार्य करते हैं, ये हम नहीं जानते। तो आज हम बात करेंगे मंत्रों के विज्ञान के बारे में और ये जानेंगे कि मंत्र कैसे काम करते हैं, उनका प्रभाव क्या होता है और मंत्र का प्रयोग जीवन में कैसे करना चाहिए कि मंत्र का इस्तेमाल करने से आपको लाभ हो। तो चलिए अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। हर रोज की तरह सबसे पहले आज का मंत्र। आज का मंत्र है श्रीं। श्री म नहीं, श्रीम नहीं, श्रीं। अंग की मात्रा है श्रीं। ये जो श्री अक्षर है ना, ये दुनिया की सारी संपन्नता का अक्षर है। तीन अक्षर से मिलकर बना है, श, र और ई। श्रीं, श्री। ये जो श्रीं मंत्र है ये मां लक्ष्मी का या धन का, संपन्नता का सबसे बड़ा मंत्र है। तो अगर आप जीवन में धन संपत्ति की कामना रखते हैं या आपको धन की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो आप एक नियम बना लें कि रोज सुबह उठने के साथ अपने पलंग पर बैठे बैठे ही श्रीं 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 इसका 9 बार आप जप करके तब पलंग पर से उतरिए। ऐसा नियमित रूप से करने से डेली लाइफ में, डेली रूटीन में आपको धन का अभाव नहीं होगा। अब आते हैं अपने विषय पर। सबसे पहले ये जानते हैं कि मंत्र होते क्या हैं, मंत्र कहते किसको हैं। मंत्र के बारे में शास्त्र कहता है मन्नात तारयेति यस्तु सह मंत्रः। जो मन का तारण कर दे, मन को मुक्ति दिला दे, वो मंत्र है। मन्नात तारयेति, मन को तारण करने वाला, मन की मुक्ति देने वाला मंत्र है। मंत्र क्या होता है भाई? देखिए, मंत्र कुछ विशेष प्रकार के शब्दों की एक संरचना है। कुछ विशेष तरह के शब्द और अक्षर मिलाकर के एक विशेष तरह का निर्माण किया जाता है, उसे कहते हैं मंत्र। इसका विधि पूर्वक जप करने से सृष्टि की समस्त उपलब्धियां प्राप्त की जा सकती हैं। जी हां, बिल्कुल ठीक सही सुना आपने। दुनिया की सारी उपलब्धियां अगर सही तरीके से मंत्र का जप किया जाए तो आप निश्चित रूप से सृष्टि की सारी उपलब्धियां पा सकते हैं। यहां तक कि अगर सिद्ध मंत्र का जप किया जाए तो मुक्ति और मोक्ष भी व्यक्ति को मिल सकता है, यानी उसकी आत्मा को मुक्ति मिल सकती है और दोबारा जन्म लेने का जो चक्कर है उससे आजादी मिल जाती है। देखिए, मंत्र वास्तव में दो शब्दों के होते हैं।
अगर हम वास्तविक मंत्रों की बात करें तो मंत्र केवल दो शब्दों के होते हैं जिनका श्वास पर और प्रश्वास पर जप किया जा सकता है। जैसे राम एक मंत्र है, शिव एक मंत्र है, बाबा एक मंत्र है। तो जो सांस और प्रश्वास पर चले, यानी सांस अंदर गई तो एक अक्षर और सांस बाहर आई तो दूसरा अक्षर। जैसे राम ऐसे होता है ना, सांस अंदर गई और बाहर आई। तो जो श्वास और प्रश्वास पर चल सके वही दरअसल मंत्र होता है। बाकी जिनको हम मंत्र समझते हैं वो या तो ऋचाएं होती हैं वेदों की या वो श्लोक होते हैं, वो मंत्र नहीं होते। बीज मंत्र के साथ अगर प्रयोग किया जाए तो ऋचाएं और श्लोक भी पर्याप्त लाभकारी होते हैं। जैसे बीज मंत्र है ओम शं शनैश्चराय नमः, शं बीज मंत्र है। ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः, ब्रह्म बीज मंत्र है। तो अगर बीज मंत्र के साथ ऋचाओं का या श्लोक का प्रयोग किया जाए तो इनसे भी बेनिफिट होता है। लेकिन ज्यादातर वही मंत्र लाभकारी होते हैं जो श्वास और प्रश्वास पर चल सकते हैं। मंत्र दो तरह के होते हैं। एक वो मंत्र होते हैं जिनको कोई भी जप सकता है, जैसे गायत्री मंत्र। हालांकि वो गायत्री की ऋचा है, लेकिन गायत्री मंत्र के बारे में ये जाने रहिए कि उसको कोई भी जप सकता है। और दूसरा मंत्र होता है जो किसी खास आदमी के लिए होता है, जैसे शैलेंद्र का मंत्र अलग होगा, राम का मंत्र अलग होगा, अरुण का मंत्र अलग होगा, सुरेश का मंत्र अलग होगा। तो हर व्यक्ति के जो अलग अलग मंत्र होते हैं वो उसके संस्कारों को देख करके, उसके मन की स्थिति को देख करके बताए जाते हैं। ये एक आसान काम नहीं है। आपके लिए विशेष मंत्र कौन सा होगा ये बिना किसी साधना के या बिना किसी महत्वपूर्ण प्रक्रिया के नहीं जान सकते। लेकिन जब आप अपने जीवन का विशेष मंत्र जान जाते हैं तब आप ये जाने रहिए कि दुनिया की हर उपलब्धि आप प्राप्त कर सकते हैं। ये तो हो गया मंत्र की परिभाषा कि मंत्र होते क्या हैं। अब ये जानते हैं कि मंत्र काम कैसे करते हैं, कैसे वर्क करते हैं और आपके जीवन पर कैसे प्रभाव डालते हैं। आखिर देखिए, हर शब्द के अंदर एक रंग है और एक तरंग है। आपको पता हो या ना हो, लेकिन हर अक्षर के अंदर, हर शब्द के अंदर एक रंग है और एक तरंग है। अ का एक अलग रंग है, श का एक अलग रंग है, ह का एक अलग रंग है और एक तरंग भी है।
इस शब्द के रंग और तरंग से मिलकर ही आपके मंत्र प्रभावशाली हो जाते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति की भी एक रंग है, हर व्यक्ति का एक रंग है, काला गोरा नहीं, हर व्यक्ति के मन का एक रंग होता है। मन का रंग हरा भी हो सकता है, मन का रंग लाल भी हो सकता है और मन का रंग नीला भी हो सकता है। तो हर व्यक्ति का भी एक रंग है और हर व्यक्ति की भी एक तरंग होती है, जिसको वाइब्रेशन कहते हैं ना, कि भाई फला आदमी से मिले अच्छा नहीं लगा, बड़ा खराब आदमी लगा, वो तरंग बता रही है कि वो अच्छा नहीं है। और कहते हैं ना उससे मिलते हैं बड़ा अच्छा लगता है, उसके पास बैठ के लगता है कि जीवन में बड़ा सुकून मिला, वो तरंग का खेल है। तो हर व्यक्ति के अंदर एक खास तरह के रंग की स्थिति है और एक खास तरह की तरंग होती है। जब आपके शब्द या आपके अक्षर सही तरीके से किसी व्यक्ति के रंग और तरंग से मेल खा जाते हैं तो काम करना शुरू कर देते हैं। जैसे आपके नाप का कुर्ता बना दिया गया और जैसे ही आपके नाप का बना आपने पहना तो आपको फिट हो गया। उसी तरह से जब मंत्र के रंग और तरंग किसी इंसान के रंग और तरंग से मैच कर जाते हैं तो मंत्र काम करना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले मंत्र शरीर पर असर डालते हैं, फिर आपके मन पर असर डालते हैं और तब जो मंत्र है वो आपकी आत्मा पर असर डालते हैं। यानी शरीर पर, मन पर और आत्मा पर, इन तीनों लेवल पर मंत्रों का असर होता है। इनका असर शरीर में जो चक्र स्थित हैं, चक्र क्या होते हैं वो कभी आपको बताएंगे, लेकिन आपके मन के 7 लेवल हैं, आपके मन के 7 पॉइंट हैं जिनको तंत्र में चक्र कहा जाता है। ये जो चक्र हैं ये बड़े एक्टिव होते हैं, मन को प्रभावित करते हैं और जब मंत्र इन चक्रों पर मैच कर जाते हैं तो मंत्रों का असर भी आपके जीवन पर, आपके शरीर पर, मन पर और आत्मा पर होना शुरू हो जाता है। शरीर में स्थित चक्रों के माध्यम से ये मंत्र काम करते हैं। अब ये जानते हैं कि मंत्र का साइंस क्या है, मंत्र को समझा कैसे जाए, मंत्र कैसे काम करते हैं ये जान लिया, मंत्र होते क्या हैं ये जान लिया, मंत्र का साइंस क्या है, आखिर मंत्र के चुनाव में किन बातों का ध्यान रखना है और मंत्र के पीछे की जो कार्य प्रणाली है, जो इसका विज्ञान है, वो क्या कहता है। मंत्र में जिन शब्दों का प्रयोग होता है उन शब्दों की एक विशेष रंग और तरंग होती है। कोई आदमी सड़क पे जा रहा है, आप उसको अपशब्द बोलने लगिए, उसको गाली देने लगिए, तो क्या होगा? वो आपसे झगड़ा करने पहुंच जाएगा। सोचिए, जब गाली में इतनी ताकत है कि वो आदमी से झगड़ा करवा देती है, तो जो मंत्र हैं जो इतने सोच समझ के बनाए गए हैं वो क्या नहीं करवा सकते।
इसीलिए जो शब्द है उनकी तरंग और रंग विशेष होती है, और आपके शरीर के साथ जब इन रंगों का और तरंगों का लाभ होता है तभी तालमेल बैठता है और तभी मंत्र लाभ करते हैं। अगर आपके रंग के साथ, आपकी तरंग के साथ मंत्रों का मैच ना हो, मंत्र उसके साथ तालमेल नहीं बैठा पाए, तो इनका जाप नुकसान कर जाएगा आपको और आपके मन को, आपकी मनोदशा को, आपके मेंटल स्टेटस को परिवर्तित कर देगा। यानी हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपकी मनोदशा क्या है और आपके तत्व क्या हैं। आप जल तत्व के आदमी हैं, आपको अग्नि तत्व का मंत्र दे दिया जाए तो लेने के देने पड़ जाएंगे। आप वायु तत्व के आदमी हैं और आपको पृथ्वी तत्व का मंत्र दे दिया जाए तो भी लेने के देने पड़ जाएंगे। इसीलिए जो मंत्र आप जपेंगे ये देखेंगे कि आपकी मनोदशा कैसी है, आपका मन कैसा है और आपके तत्व कैसे हैं। इनको देखकर ही मंत्रों का चुनाव किया जाना चाहिए। कभी भी किसी मंत्र का प्रयोग किसी बुरी भावना से नहीं करना चाहिए। बहुत सारे मंत्र होते हैं, अगर हम तंत्र की बात करें, मारन, मोहन, उच्चाटन, कीलन, स्तंभन, बहुत सारी प्रक्रियाओं के लिए मंत्र का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन मंत्र का प्रयोग किसी बुरी भावना से नहीं करना चाहिए, अन्यथा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम स्वयं को ही प्रभावित करेगा। आप किसी को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से किसी के लिए मारण मंत्र जप रहे हैं कि उसकी मृत्यु हो जाए, या आप मोहन का, उच्चाटन का मंत्र जप रहे हैं, या किसी को रोकने के लिए स्तंभन का मंत्र जप रहे हैं, याद रखिए जो क्रिया आप करेंगे उसकी प्रतिक्रिया जरूर होगी। वो मंत्र लौट कर आपके पास आएगा और आपको बुरी तरह से नुकसान पहुंचाएगा। तो किसी को भी नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से मंत्रों का जप नहीं करना चाहिए। अपने को फायदा हो जाए वो बात तो ठीक है, लेकिन दूसरे को नुकसान हो मंत्र जप करने से, या ऐसा मंत्र जपने लगे जिससे दूसरों को नुकसान होने लगे, तो निश्चित रूप से ये मंत्र देर या सवेर आपको भी नुकसान करेंगे। इस बात का ध्यान रखिए। अब ये जानते हैं कि मंत्र के जप करने के नियम क्या हैं और मंत्र जप करने की सावधानियां क्या हैं। देखिए, शास्त्र कहता है और आदरणीय विवेकानंद जी महाराज भी कहते थे कि मंत्र जप करने के लिए स्थान, समय और आसन निश्चित होना चाहिए। यानी एक ही स्थान पर, एक ही समय पर और एक ही आसन पर बैठ करके मंत्र का जप करना चाहिए। एक दिन 6 बजे जप रहे हैं, एक दिन 7 बजे जप रहे हैं, कभी बेडरूम में जप रहे हैं, कभी ड्राइंग रूम में जप रहे हैं, कभी पूजा स्थान पर जप रहे हैं, तो उससे बेनिफिट नहीं होगा। जब किसी खास जगह पर बैठकर आप मंत्र का जप करते हैं तो उस जगह में मंत्रों की तरंगें इकट्ठा हो जाती हैं और उन तरंगों का पूरा पूरा फायदा आपको होने लगता है।
इसी तरह से आसन पर बैठकर उस आसन में भी तरंगें इकट्ठा होती हैं और निश्चित समय पर जब आप बैठते हैं तो आपके मन को यह पता होता है कि यह समय हो गया है मंत्र जप करने का, तो मंत्र आपका मन आपका एकाग्र हो जाता है। इसीलिए एक स्थान, एक समय और एक आसन का होना बड़ा आवश्यक है, बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप मंत्र के जप की शुरुआत करना चाहते हैं तो किसी भी पूर्णिमा से या अमावस्या से करना चाहिए, क्योंकि याद रखिए पूर्णिमा और अमावस्या पर सूर्य और चंद्रमा की विशेष स्थिति होती है और आपका मन बिल्कुल एक्टिव मोड में होता है, मन बिल्कुल ऊंचे स्तर तक चलना शुरू कर देता है। इसीलिए अगर आप पूर्णिमा या अमावस्या से मंत्र का जप करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। जो आसन है आपका वो सफेद या काले रंग का हो, ऊनी बना हुआ हो तो उत्तम होता है, जिससे आपके शरीर की ऊर्जा जमीन के अंदर न चली जाए। आसन काले रंग का हो, सफेद रंग का हो, मोटा ऊनी हो, दरी हो, उसका आसन बना लें ताकि आपके शरीर की ऊर्जा जमीन में प्रवेश ना करे। वैसे विशेष उद्देश्य के लिए विशेष आसन का प्रयोग भी कर सकते हैं, जैसे हनुमान जी की पूजा के लिए या देवी की उपासना के लिए लाल आसन का प्रयोग कर सकते हैं। शीघ्र विवाह के मंत्र जप करने के लिए पीले आसन का प्रयोग कर सकते हैं। तो आसन भी अलग अलग रंग के हो सकते हैं, लेकिन ज्यादातर मामलों में सफेद या काले आसन मोटे ऊन के बने हों, मोटे कंबल के बने हों या मोटी दरी के बने हों, उस पर बैठ के मंत्र जप करना चाहिए। नहीं तो आपकी सारी जो एनर्जी है वो जमीन में चली जाएगी और मंत्र जपने से आपको फायदा नहीं होगा। मंत्र जप करने के लिए चंदन या रुद्राक्ष की माला प्रयोग करनी चाहिए। चंदन की माला से मंत्र जपें जैसा बताया जाता है आपको, या रुद्राक्ष की माला से मंत्र जपें। आप चाहें तो अंगुलियों पर भी मंत्र का जप कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। मंत्र जप जब करते हैं तो शरीर में एक एनर्जी पैदा होती है, एक ऊर्जा पैदा होती है जो सर से लेके पांव तक आपके साथ कम से कम अगले 10-15 मिनट तक बनी रहती है। तो मंत्र जप जब आप करते हैं उसके बाद कम से कम 15 मिनट तक जल का स्पर्श ना करें। अगर आप मंत्र जप करने के बाद तुरंत जल छू लेते हैं तो सारे मंत्र की शक्ति ट्रांसफर हो जाती है और आपको उसका बेनिफिट नहीं मिलता। अगर जल छूना जरूरी है तो कम से कम 5 मिनट बाद ही छूइएगा, उसके पहले नहीं। मंत्र जप करने के बाद आप जल छूने से जहां तक हो परहेज करिए।
मंत्र जप किसी भी अवस्था में किया जा सकता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि महिलाओं को मासिक चक्र के दौरान मंत्र का जप नहीं करना चाहिए। देखिए, जिस समय पर यह प्रतिबंध बनाया गया उस समय पर हाइजीन की प्रॉब्लम थी। आजकल के समय में हाइजीनिक समस्याएं उतनी ज्यादा नहीं हैं, अपने आप को स्वच्छ और हाइजीनिक रखा जा सकता है। और ईश्वर तो हर क्षण में है ना, ये तो आप कह नहीं सकते कि मासिक चक्र में ईश्वर की कृपा नहीं रहेगी, बाकी समय में रहेगी। इसीलिए किसी को आप ये नहीं कह सकते कि तुम बीमार हो, तुम्हारे साथ ये हो रहा है तो तुम मंत्र जप मत करो, तुम पूजा मत करो। बिल्कुल पूजा करिए, बिल्कुल मंत्र जप करिए, सिर्फ इस बात का ध्यान रखिए कि आपका शरीर स्वच्छ रहना जरूरी है। तो ये बात जाने रहिए कि आप ये नहीं कह सकते किसी महिला को कि वो मासिक चक्र में है तो भगवान की पूजा नहीं करेगी, मंत्रों का जप नहीं करेगी। हाँ, ये थोड़ा ज़रूर होता है कि वो समय थोड़ा फ्रेजाइल होता है, कमज़ोर होता है महिलाओं के लिए, तो उन्हें अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। लेकिन पूजा पाठ करने के लिए आप मना नहीं कर सकते कि मंत्र का जप नहीं करोगी। सिर्फ इतना ज़रूर है कि स्वच्छता रहनी चाहिए। स्नान करके या हाथ पैर धो करके, अगर आप बीमार हैं तो स्नान नहीं कर सकते तो हाथ पैर धो करके भी आप प्रेम पूर्वक बैठ करके मंत्रों का जप कर सकते हैं, इसमें कहीं कोई मनाही नहीं है। और मंत्र के पीछे कोई जाति, धर्म, ये सब चीजें भी इंपॉर्टेंट नहीं है। जो मंत्र आपके लिए परफेक्ट हो या जो मंत्र आपके लिए उत्तम हो, उस मंत्र का जप आपको करना चाहिए। सिर्फ इतना ध्यान रखिए कि मंत्र जप करते समय आपका मन कैसा है। अगर आप निगेटिव मन से या परेशान मन से मंत्र का जप करेंगे तो आपकी परेशानी और बढ़ेगी, और अगर आप आनंद के मन से या शांत मन से मंत्र का जप करेंगे तो आपकी शांति बढ़ेगी, मन थोड़ा बैलेंस होगा। इसीलिए अपने मन को बैलेंस करने के हिसाब से ही कहा गया कि स्थान, समय और आसन निश्चित होना चाहिए। जब मन को पता होता है कि रोज रात में 8 बजे ये व्यक्ति मंत्र जपता है तो 8 बजे मन मंत्र के मूड में आ जाता है, मन शांत हो जाता है। अब आप बहुत तनाव में हैं, बड़े परेशानी में हैं, उसी में मंत्र जप रहे हैं, तो मंत्र और तनाव मिक्स होकर के आपका तनाव और ज्यादा बढ़ा सकता है।